pacl india limited के पीड़ित निवेशकों के कुछ अनसुलझे सवाल, जिनको छः साल से ये पीड़ित निवेशक तलाशने की कोशिश कर रहे हैं, ना तो इनके पास सुप्रीम कोर्ट के पास कोई जवाब है, ना सेबी विभाग के पास जवाब है और ना नरेंद्र मोदी जी के पास जवाब है। नमस्कार और आदाब दोस्तों, मैं यूएस खान और आप देख रहे हैं History News TV. जैसे कि आप जानते हैं कि पीएसीएल पीड़ित आप भी हैं और मैं भी हूँ। पाँच करोड़ पिचासी लाख पीड़ित निवेशक और उनचास हज़ार सौ करोड़ रुपया इनकी मेहनत की कमाई जो निवेशकों ने इस pacl india limited में जमा कराई, आज वो हड़पी जा चुकी है सेबी विभाग और जांच विभाग एजेंसियों को टारगेट करके। तो दोस्तों, हम बात कर रहे थे ऐसे निवेशकों की जिन निवेशकों ने अपने डॉक्यूमेंट 2013 और 14 में कंपनी में जमा कर दिए थे और उनके पास केवल रसीद मात्र एक सबूत है। वो निवेशक छः साल से अपने पैसे को लेकर परेशान हैं कि ऑनलाइन प्रक्रिया में ना तो हमारी कोई गिनती की जा रही है और ना हमारे लिए किसी तरह का कोई प्रोसीजर अभी तक सेबी विभाग की तरफ से चालू किया गया। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं रामनिवास नागरवाल का। ना रामनिवास नागरवाल ने कहा है कि pacl कंपनी 2013 और 14 में बंद कर दी गई, लोगों को डॉक्यूमेंट जमा था, यानी कि इनके डॉक्यूमेंट ऑफिस में जमा थे, खाली रसीद दी गई, ना ऑनलाइन हुआ ना पैसा मिला। आगे कहते हैं कि रसीद 2013 और 14 से लेकर बैठे हैं, ना ऑनलाइन हो सका है और ना किसी तरह का पैसा मिला। आगे कहते हैं यार 2021 आ गया, कब ऑनलाइन होगी, पैसे मिलेंगे मिलेंगे या नहीं। या दोस्तों आगे इन्होंने कहा है मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। मैं रामनिवास राजस्थान, मोबाइल नंबर अला फला ये। तो दोस्तों रामनिवास नागर ही एक ऐसे pacl के पीड़ित निवेशक नहीं है। रामनिवास नागर की तरह मैं भी एक pacl का पीड़ित हूँ। मेरे भी डॉक्यूमेंट ऑलरेडी पहले ही ऑफिस में जमा है, जिसके लिए मैं हमेशा दुहाइयाँ देता रहता हूँ। और निवेशक भी कहते हैं कि आपसे विभाग से एक ही रट लगाते हैं कि जिनके बॉन्ड ऑफिस में जमा है उनका पैसा कम मिलेगा। तो मेरे दोस्तों, जो परेशान होते हैं वही अपनी परेशानी को बताते हैं। मैं एक निवेशक हूँ, मैं कोई यूट्यूबर नहीं हूँ, लेकिन फिर भी अपनी आवाज़ और आपकी आवाज़ में आवाज़ मिलाकर मैं अपने पैसे के हक के लिए लड़ रहा हूँ कि मुझे मेरा हक मिले, मेरा मुझे पैसा मिले। पाँच लाख रुपया जो मेरा इस वक्त सेबी विभाग कंपनी में जमा था वो अब सरकारी ख़जाने में पहुँच चुका है और उसको निकालने में हम हर संभव कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हमें कहीं से कहीं तक कोई समाधान नहीं दिखाई दे रहा अपनी समस्या का। तो दोस्तों, बड़ी विडम्बना की बात है कि आज हम छः साल से जो प्रोसीजर ऑनलाइन चालू किया गया है सेबी विभाग की तरफ से, उसमें गुमराह होकर रह गए और हम लोगों की कहीं से कहीं तक सहायता करने के लिए किसी भी तरीके से कोई ऑफिशियल सुविधा नहीं है, किसी तरह की कोई हमारे पास ऐसी जगह नहीं है जहां पर हम अपनी परेशानी को सुना सकें।
सेबी विभाग की हेल्पलाइन पर हम लोगों को केवल टहलाया जाता है और बताया जाता है कि अभी ऊपर से कोई ऐसी अपडेट नहीं आई और बहुत जल्द अपडेट आएगी। अरे भाई, बहुत जल्द जो अपडेट आएगी वो कब आएगी? आज छः साल हम लोग इसी बात को लेकर परेशान हैं कि एक बार ऑनलाइन प्रोसीजर में हमारे जो रिसीव हैं ये जमा हो जाती, लेकिन यहाँ पर अभी हमारे लिए कोई प्रोसीजर नहीं है और जिन लोगों के लिए प्रोसीजर है उनके लिए पैसा नहीं है। और उनचास हज़ार सौ करोड़ रुपए में से चार सौ पच्चीस करोड़ रुपया ही निवेशकों को दिया और वो भी बारह लाख निवेशकों को, जबकि पीएसीएल के पीड़ित निवेशकों की संख्या पाँच करोड़ पचासी लाख है। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये इतना कम पैसा और इतने कम निवेशकों को देने का मतलब सिर्फ यह है कि ऊँट के मुंह में ज़ीरा। और जिस तरीके से निवेशकों की हमारे पास सूचनाएं आ रही हैं वो अपने कमेंटों के माध्यम से बता रहे हैं कि हमारे दस रुपये जमा थे और केवल चार सौ पचहत्तर रुपये आए। तो दोस्तों ये इस तरीके से प्रोसीजर जो निवेशकों को परोसा जा रहा है, बाकी का पैसा इनको नहीं मिलेगा क्योंकि एक बार में इनका पेमेंट हो चुका, चाहे इन्हें थोड़ा मिला या जितना मिला, अब इन्हें उसमें ही संतुष्टि करनी पड़ेगी क्योंकि ये इसके लिए कोई कानूनी लड़ाई नहीं लड़ सकते। कहीं से कहीं तक कोई ऐसा प्रावधान नहीं है ऐसे निवेशकों के लिए जिनका पैसा उनको पूरा ना मिला हो कि वो अपने पैसे को लिए के गुहार लगाएं तो कहाँ लगाएं। जी हाँ दोस्तों, हम लोग कानून नहीं जानते, हम लोग हज़ार, दो हज़ार, बीस हज़ार, दस हज़ार के लिए कोर्ट कचहरी के चक्कर वकील कहाँ से करेंगे। यही सब समस्याएं प्रत्येक निवेशकों के साथ है और प्रत्येक निवेशक को अलग-अलग करके तोड़ा गया है, एक साथ नहीं तोड़ा गया, सबको अलग-अलग लकड़ियों की तरह तोड़ दिया गया है। इकट्ठी लकड़ी गांठ इनसे नहीं टूट सकी थी, लेकिन हम लोगों को ऑनलाइन के प्रोसीजर में उलझाकर हमारा पैसा लूट लिया गया है। तो दोस्तों आज मैं यही बताने की कोशिश कर रहा था कि रामनिवास नागर जैसे ही नहीं, न जाने कितने लाखों करोड़ों ऐसे निवेशक हैं जो अपने बॉन्ड ऑफिस में जमा कर चुके हैं और उनका अभी तक कोई प्रोसीजर चालू नहीं है और भविष्य में होगा या नहीं इसका भी अभी कोई पता नहीं है। तो दोस्तों 2021 लग चुका, 2013 से ये लोग परेशान हैं और आगे भी जो कोई अपडेट आएगी इनके लिए तो दोस्तों हम ज़रूर आप तक पहुंचाएंगे। मैं ख़ुद आने वाली अपडेट के इंतज़ार में हूं क्योंकि मेरी भी रसीदें घर पर पड़ी हुई हैं। तो दोस्तों वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, आपसे अनुरोध है कि वीडियो को शेयर और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।